नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जांगड़ा स्वागत करता हूं आपका YouTube channel general dose by AJ पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिट पिटीशन डाली गई थी, जिसके ऊपर आज फाइनल डिसीजन आ चुका है और फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने हरी झंडी दे दी है। यानी कि दोस्तों, यूजीसी अब हर हाल में आपके फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाएंगे, चाहे वो ऑफलाइन मोड में लें या फिर ऑनलाइन मोड में लें। यानी कि दोस्तों, अभी आपको एग्ज़ाम्स तो हर हाल में देने होंगे, चाहे आप के क्षेत्र में कोरोना का संक्रमण काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से फैल रहा हो, चाहे आप बाढ़ के क्षेत्र से आते हों, चाहे आपके घर के हालात कैसे ही हो, ट्रांसपोर्ट की सुविधा ना हो, सरकार की कितनी भी गलतियां क्यों ना हो, लेकिन एग्ज़ाम्स तो आपको देने होंगे। एग्ज़ाम सेंटर तक पहुंचने की जिम्मेवारी सरकार की नहीं है, वो ट्रांसपोर्ट भी नहीं चलाएंगे, चाहे आपको पैदल चल के जाना पड़े, बैलगाड़ी से जाएं, साइकिल से जाएं, किसी भी तरीके से जाएं, लेकिन एग्ज़ाम सेंटर पर जाकर के आपको एग्ज़ाम्स देने होंगे। सरकार की आप कोई गलती नहीं निकाल सकते, सुप्रीम कोर्ट की आप कोई गलती नहीं निकाल सकते, विपक्ष की आप कोई गलती नहीं निकाल सकते और खासकर मीडिया की आप कोई भी गलती नहीं निकाल सकते। सिर्फ गलती है तो सिर्फ आप लोगों की, कॉलेज की भी कोई गलती नहीं है, कोरोना की कोई गलती नहीं है। चाहे आपके एग्ज़ाम्स के लिए आपने पूर्ण तरीके से स्टडी की हो ना की हो, आपकी क्लासेस लगी हो ना लगी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये देश की राजनीति है और उसका असर आपके ऊपर भी आज आ चुका है। दोस्तों, ये कोई बड़ी बात नहीं थी। जिस दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिट पिटीशन डाली गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने तारीख पर तारीख देना स्टार्ट किया था, तो वहीं से अंदाज़ा हो चुका था कि अब फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को ये लोग कंडक्ट करवाएंगे, और जो कि इन्होंने आज फाइनल डिसीज़न अपना सुना भी दिया। दोस्तों, ये हुआ सिर्फ और सिर्फ राजनीति के कारण, क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत से राज्य हैं जहां पर बीजेपी की सरकार नहीं है और जैसे ही यूजीसी की नई गाइडलाइंस आई थी तो इसके लिए उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया था और दिल्ली सरकार ने तो सीधा बोल दिया था कि वो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट नहीं करवाएंगे। और याद रखिएगा दोस्तों, किसी भी ऐसे राज्य ने इसका विरोध नहीं किया जहां पर बीजेपी की सरकार थी, चाहे आप खट्टर सरकार को लगा लें या फिर मध्य प्रदेश सरकार को लगा लें। जैसे ही यूजीसी ने अपनी नई गाइडलाइंस जारी की तो मध्य प्रदेश सरकार ने सीधा बोल दिया था कि वो फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाएंगे। बहुत से ऐसे राज्य हैं जहां पर बीजेपी की सरकार है, उन्होंने किसी ने भी इसके लिए प्रोटेस्ट नहीं किया। जो भी राज्य हैं जैसे कि पंजाब है, राजस्थान है, पश्चिम बंगाल है, दिल्ली है, इन्होंने इसके लिए प्रोटेस्ट किया था और, और उसी का ये आज नतीजा है कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाया जा रहा है। सेम ऐसा का ऐसा formula NEET JEE के लिए भी हो चुका है दोस्तों कि उनके भी एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाएंगे, चाहे कितने भी ज़बरदस्त तरीके से देश के अंदर कोरोना के केसेस बढ़ क्यों ना रहे हो, लेकिन अभी तो राजनीति के ऊपर ये लोग उतर चुके हैं। तो सीधी सी बात है, अपनी राजनीति चमकाने के लिए दोस्तों ये ऐसा काम तो करेंगे। इन राजनीति वालों का कुछ नहीं बिगड़ना, बिगड़ना है तो इस आम जनता का, जो कि बिगड़ेगा भी। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने इतना ज़रूर बोला है कि कोई ऐसा राज्य जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाने में सक्षम नहीं है तो वो यूजीसी से बोल सकता है कि वो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट ना करवाए, तो यूजीसी उसके ऊपर डिसीज़न लेगी कि वो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को वहाँ पर कंडक्ट करवाती है या फिर नहीं। यानी कि सारी बात घूम फिर के वहीं यूजीसी के ऊपर आके रुक गई है। दोस्तों इसके ऊपर कोई भी नई जानकारी आएगी तो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।